और दोस्तों किया हाल चाल है? अज की इस फीडियो मा आपको बाताऊंगा How to Reset Privacy Protection Password Private Album, App Lock and App Hide के लिए अपने जो Privacy Password सेट किये थे उसे रिसेट कैसे करें? दोस्तों अब दो तरीके से इस पासवार्ट को रिसेट कर सकते हैं Number 1. Xiaomi Account अगर आपने Privacy Password के साथ MI Account एड करके राखे हैं तो उस MI Account के जरिए पासवार्ट रिकूबर कर सकते हैं यहां Forget Pattern पे टैप करेंगे इसके बाद MI Account का पासवार्ट एंटर करिए अगर आप इसका भी पासवार्ट भूल चुका हैं तो पहले Forget Password पे क्लिक करके MI Account का पासवार्ट सेट कर लीजिए इधर MI Account का पासवार्ट एंटर करने के बाद ओके करिए इसके बाद Privacy Production के लिए एक नया पैटर्ण सेट कर सकते हैं Number 2. Factory Set अगर आपके फोन में Privacy Production के साथ MI Account एड नहीं किया हुआ है तो Factory Set किया भी ना इसका पासवार्ट रिसेट नहीं कर सकते और Factory Set करने से आपके फोन में जितने साथे फोटो, वीडियो, इंपोर्टन फाइल है सब कुछ फॉर्मैट हो जाएगा अगर आप Factory Set के लिए इंट्रेस्टेड हो, तो पहले आपके फोन से जो भी इंपोर्टन डेटा है ओव बैक आप ले लिजिए या तो पेंडाइम में टांसपर कर लेना उसके बाद, Forgot Parent पे टैप करके Reset में जाना है Next, Eris All Data पर क्लिक करिए फोन फोर्मेट करने से पहले, Lock Skin का पासवाद एंट्र करना होते है इसके बाद, आपसे पूछ जाएगा, Backup Item Fast Next, Factory Set पे क्लिक करिए उसके बाद, आपको सोचित किया जाएगा, कि आपका फोन फोर्मेट होने जा रहा है यहां 10 सेकंड का टाइमर खतम होते ही, Next दबाना है आपसे दूबड़ा पूछ जाएगा, कि आपने सब इड़ा का Backup लिया है इसके बाद, 10 सेकंड का टाइमर खतम होते ही, OK कर देना फिर आपका डिवाइस, Reset होना सुरू हो जाएगा दोस्तो, डिवाइस साल होने के बाद, आप आपने इस सब से Privacy Password Set कर पाएंगे लेकिन जो फोटो, वीडियो और Important File Hide किया हुआ था, वो सब डिलीड हो जाएंगे तो दोस्तो, उमीद करते हो कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल था तो इस वीडियो को लाइक करके हमने चलिए सब सेब करना ना भूलें